मानि प्रजानमंती जी का बहुत बहुत अन्यवार अब मैं मानि प्रजानमंती जी से दस अधार एक प्यो गटरिंग योज़ना के अंतरगात आज एक लाग चौविस एक पॉन चौविस लाग किसानों को चौदा करोड़ से अधिक्ति देनलाशी इक्विली के रूप में अं जब एक हाथ से कई हाथ मिलते हैं तो हम अन्यव सिक्विली के अधिक्ति देनलाशी जब एक हाथ से कई हाथ मिलते हैं एक पंदे हैं एफपियो जाने किसान उपा तक संथ खिसानों का एक ऐसा संथ जिसमें वो ठीटी से लेकर उपच को बेचने तक साथ मिलतका करते हैं एक गाउं में एक जैसी फसल उगाने वाले 15-20 किसान अपना संहु बनाते हैं खिसानों के ऐसे कई समुभू से एक FPO बनता है। खिर्शीक शेत्र को मजबूत और हमारे मेनती किसानों को समृत्य बनाने के लिए ही माननी अग्रथान मंध्री जी ने इस यूजना की मीम रखी। जिससे किसानों की आए में फ्रित्री होने का उनका सपना की साकार बो रहा है। मोलभाव की ख्रमता बढ़ती हैं बलकि खाद, बीच, परिवहन, घंडारन आदी की लागत में भी कम ही आती है। FPO के माध्यक से किसान दूसरे बाजारों के साथ-साथ, इनाम मंदियों में भी अपनी उपज को सुविधा पूरभब देज रहे हैं। क्यानिक किसान अब तर उपज़ को ठाहीं। अब वो आर्मार, प्रोडिशन, अर्मनेजेशन, एफपी-ओ, उसके माध्यम थे प्यापार भी करेगा। इस यूजना में एक ब्लॉक, एक एफपी-ओ को लक्ष बनाकर रिशेश एफपी-ओ, जैसे शहर, जैविकुत-पाथ, बास, तिलहन, कृशीवानी की आदिपा भी कट्न किया जा रहा है। यूजना के ख्रियान व्यन के लिए कई एजंसियां कारे रखें। क्लस्टर आधारियत व्या पार से बिखन यानी CBP